हमारे जीवन में shinchan के बिना हमारा बचपन बेहतर नहीं हो सकता था। यह आदमी हमें हंसाने में कभी असफल नहीं होता। मुझे आज भी वो दिन याद है जब मैं स्कूल से घर लौटता था और खाना खाते हुए तुरंत shinchan देखना शुरू कर देता था। भले ही इसे बच्चों के खंड को देखते हुए बनाया गया था, मुझे लगता है कि विभिन्न आयु वर्ग के सभी लोग इस anime का पूरा आनंद लेते हैं। anime को 13 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को वापस शुरू किया गया था और अभी भी आज तक लात मार रहा है। इसलिए इस लेख में हम न केवल shinchan नोहरा उर्फ Shinnosuke Nohara के वास्तविक जीवन के बारे में बात करने जा रहे हैं, बल्कि इस बारे में भी कि shinchan अपनी दुखद मौत से कैसे मिले, shinchan के आखिरी एपिसोड में क्या हुआ और shinchan के बारे में कुछ आश्चर्यजनक तथ्य जिनके बारे में आपने नहीं सुना होगा। संबंधित पोस्ट। एच वाई बी की कमाई न्यूजीन्स और ले सेराफिम के साथ 170 बिलियन वोन तक पहुंच गई। Shinnosuke Nohara उर्फ shinchan का जीवन। shinchan नाम का अर्थ है पानी का छिड़काव, जो हमारे जीवन में खुशी और ताजगी लाता है। इसी तरह shinchan को देखने के बाद हम कॉमेडी की रोलर कोस्टर सवारी में आते हैं। यह शरारती चरित्र shinchan अपनी मासूमियत और चंचलता के लिए जाना जाता है और animation और Manga उद्योग की दुनिया में एक प्रिय आइकन बन गया है। हालांकि इस एनिमेटेड चरित्र के पीछे वास्तविक जीवन की प्रेरणा है। shinchan, हिमवारी और शिरो, क्रेडिट। इंटरनेट पर shinchan वास्तविक जीवन की कहानी। shinchan का पूरा नाम Shinnosuke Nohara है। वह Japan के Kasukabe साइतामा शहर में पले थे, जहां वह अपने छोटे नोहरा परिवार के साथ रहते थे, जिसमें उनके पिता हिरोशी, मां मिसे और छोटी बहन हिमवारी शामिल थे, जैसा कि एनिमेटेड श्रृंखला में दिखाया गया है। ऐसा कहा जाता है कि मिसे नाम की एक महिला थी जो दो बच्चों के साथ रहती थी, एक पाँच साल का बेटा shinchan और उसकी छोटी बहन हिमावरी। एक दिन वह अपने दो बच्चों के साथ सुपरमार्केट गई। हालांकि जब वह खरीदारी कर रही थी तो वह बच्चों के बारे में पूरी तरह से भूल गया। इसलिए हिमावरी नाम की छोटी लड़की खुद ही दुकान के बाहर चली गई। दुकान मुख्य सड़क के करीब थी, जहां से कई वाहन गुजरते हैं। इसलिए जब हिमावरी दुकान के बाहर गई तो तेज गति से एक वाहन उसकी ओर आ रहा था। shinchan उसे पास से न देखकर उसकी तलाश शुरू कर देता है और देखता है कि वह दुकान के बाहर है। shinchan, मसाओ, बू, नानी और कजामा, क्रेडिट शिनई animation. shinchan जानता था कि उसके लिए सड़क पर बाहर रहना खतरनाक है, इसलिए वह उसे बचाने के लिए जल्दी से दौड़ा। हालांकि जब वह हिमवारी के करीब पहुंचा तो उसने देखा कि एक कार तेज गति से उस पर आ रही थी। बिना एक दूसरे विचार के shinchan उसे बचाने के लिए कूदो। इस हादसे में दोनों बच्चों की जान चली गई। इस हादसे के बाद उनके माता-पिता दोनों काफी दुखी थे। अपने बच्चे की याद में मां ने अपने बच्चों की पेंटिंग बनाना शुरू कर दिया, जिसमें बताया गया कि उनके बच्चे कैसे जीवित थे और फिर वे कैसे खेल रहे होंगे। आखिरकार यह कहानी पहली बार अखबारों में आई और वह कॉमिक किताबों में छपी। बाद में उन्नीस सौ बानवे में shinchan नाम का एक anime टीवी पर प्रसारित होने लगा और आज भी लोकप्रिय है। इंटरनेट पर shinchan नकली फोटो, क्रेडिट शिनई।
कली shinchan कहानी के पीछे की कहानी और सबसे लोकप्रिय किड्स anime बनाने के पीछे की असली कहानी। हालांकि यह कहानी पूरी तरह से नकली कहानी है। जब कोई चीज बहुत लोकप्रिय हो जाती है तो पूरे इंटरनेट पर कई झूठी कहानियां फैल जाती हैं और यह कहानी इसमें बहुत भाग्यशाली थी क्योंकि अब तक कुछ प्रशंसकों को लगता है कि यह वास्तविक है। तो चलिए आपको बताते हैं असली कहानी। यह श्रृंखला एक एकल व्यक्ति Yoshito Usui की कल्पना पर आधारित है। वह अपना बचपन एक बार फिर से जीना चाहते थे और इसी वजह से उन्होंने इस किरदार को डेवलप किया। shinchan की उत्पत्ति का पता उनके बचपन की यादों से लगाया जा सकता है। उसुई ने अपने स्वयं के जीवन से प्रेरणा ली, इस प्रकार इस चरित्र को गढ़ते हुए जिसने शरारत, मासूमियत और सहजता दिखाई, जिसका सामना उन्होंने Japan के सैतामा प्रांत Kasukabe में अपनी परवरिश के दौरान किया, जो shinchan के कारनामों की रीढ़ की हड्डी के रूप में कार्य करता है। shinchan और मासे क्रेडिट चन उसुई ने अपनी पुरानी यादों और अपनी यादों को कई लोगों की प्यारी यादों के दिलों में अमर कर दिया। हालांकि 2009 में एक त्रासदी हुई जब Yoshito Usui का लंबी पैदल यात्रा के दौरान एक दुर्घटना में निधन हो गया। इस अचानक नुकसान ने दुनिया भर में इसके कई प्रशंसकों को प्रभावित किया, जिससे Manga और animation की दुनिया में एक छेद हो गया। अचानक मृत्यु के बावजूद उसुई की विरासत अभी भी shinchan के माध्यम से जीवित है। shinchan न केवल Japan में लोकप्रिय है, बल्कि दुनिया भर में दर्शकों के साथ कई लोगों द्वारा पसंद किया जाता है। shinchan के आसपास की कई एनिमेटेड श्रृंखलाएं, फिल्में, माल और सांस्कृतिक संदर्भ पूरी दुनिया में पसंद किए जाते हैं। shinchan की कहानी animation से कहीं आगे जाती है। यह बचपन का सार, इसके निर्माता की रचनात्मकता और इसकी अनूठी कहानी कहने की सार्वभौमिक अपील को।